Hello everyone, welcome to study with Ani. Study with Ani में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज हम लोग फिर से हिस्ट्री का जो बाकी था revolt of 1857 का कुछ टॉपिक्स वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओके, तो इनिशिएशन ऑफ the revolt हम लोग स्टार्ट करेंगे, the original spark. ठीक है, देखिए ये सारे हम लोगों ने कर लिया था, नेचर ऑफ the revolt कर लिए थे, रीजंस भी हम लोगों ने कर लिया था। तो अभी इनिशिएशन से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि स्पार्क कैसे हुआ, कौन सा ऐसा चीज़ था जो एकदम से रिवोल्ट को स्टार्ट कर दिया। ठीक है, देखिए इनिशिएशन ऑफ the revolt जो हुआ, देखिए वो स्टार्ट होता है एनफील्ड राइफल जो था वो इंट्रोड्यूस किया गया, वो इंट्रोड्यूस किया गया था। ओके, और ब्राउन बेस राइफल जो था उसको रिप्लेस कर दिया। मतलब ब्राउन पहले क्या था कि ब्राउन बेस राइफल, इसका नाम भी आप लोगों को जानना चाहिए क्योंकि एनफील्ड राइफल जो था वो स्टार्ट किया गया, इंट्रोड्यूस किया गया, कौन सा राइफल को हटा के, तो brown base. Okay, brown base rifle जो था उनको उसको रिप्लेस कर दिया गया। नाउ उसमें क्या है कि ये जो एनफील्ड राइफल है इसका मतलब ड्रॉबैक क्या था कि जो इसमें कारतूस जो गोली बारूद गोली जो भरना पड़ता था उसका जो कवर था ना उसको मतलब माउथ से अनकवर करना पड़ता था। ठीक है, और ये जो इसका जो कवर था वो किससे बना हुआ था, fat of beef and pig. और आप लोग जानते हैं कि जो म्यूट मतलब सिपाहीज लोग थे वो लोग बेसिकली नॉर्थ इंडिया से ही सिपाहीज लोग थे, जैसे कि अवध से थे, ओके, अवध से मैक्सिमम थे, अवध से, फिर जाके बंगाल से भी थे, बिहार से भी थे। ओके, तो न, उसमें हिंदू एंड मुस्लिम्स दोनों ही रहते थे। अब हिंदू लोगों के लिए, हिंदू लोगों के लिए जो बीफ है उसको तो न, हिंदू लोग क्या होता है, होली होली एनिमल है काउ, ठीक है, तो वो वो लोग यूज़ नहीं कर सकते। प्लस जो पिग है, पिग का जो फैट है वो मुस्लिम लोगों के लिए जो माना जाता है डर्टी है, ठीक है ना, घृणित चीज़ है। तो ये दोनों जो कास्ट है उन लोगों को लगा कि डेलिबरेटली ये जो ब्रिटिशर्स है वो हमारे हमारे जो है इस तरह से रिलीजन पे हमारे अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे कल्चर पे अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, तो ये उन लोगों को लगा कि रिलीजियस सेंटिमेंट में हमारा रिलीजियस सेंटिमेंट को अटैक किया जा रहा है और उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया उनका जो ये ऑर्डर था जो कमांडर का कि एनफील्ड राइफल को जो इंट्रोड्यूस किया गया उसको उन्होंने चलाने से उनको मना कर दिया गया। ठीक है, और 29 मार्च को ये रिवोल्ट मतलब रिवोल्ट का जो झंडा है उन्होंने फहरा दिया। क्या हुआ था बेसिकली 29 मार्च 1857 को कैलकाटा के नियर, कैलकाटा के सामने बैरकपुर बोल के एक जगह है, ठीक है, बैरकपुर, वहाँ के thirty fourth Bengal native infantry regiment के थे mangal pandey. ओके, और mangal pandey जो थे वो बिलोंग करते थे कहाँ से, बिलोंग करते थे बलिया से। बलिया कहाँ पे है, अवध पे है, ठीक है ना। अभी देखिए एक तो उन्होंने ये सिंगल हैंडेडली एक तो क्या किए कि वो मना कर दे, मना कर दी। उनका जो इन्फेंट्री का जो जो भी थे ना, उन्होंने सब मना कर दिया था कि हम लोग इस तरह का चीज़ जो है यूज़ नहीं कर सकते हैं। ओके, ग्रीस कार्टेज को हम लोग यूज़ नहीं करेंगे, उसको हम लोग अपना मुँह से नहीं हटाएंगे, ठीक है। और अपना ऑफिसर इंचार्ज को इन्होंने क्या किया, सिंगल हैंडेडली इन्होंने मार दिया। ओके, किसने मार दिया? ये mangal pandey। ओके, अभी देखिए mangal pandey ने मार तो दिया, लेकिन वो अरेस्ट भी हो गए। कब कब आते देखिए, ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को ये घटना घटा और एट अप्रैल को उनको सजा हो गया, उनको फांसी हो गया, ठीक है। और इस रेजिमेंट के जितना भी थे सोल्जर्स थे उनको डिसबैंड कर दिया गया और उनको अरेस्ट कर दिया गया, ठीक है। अरेस्ट और पनिश, गिल्टी जिन लोगों को लगा कि गिल्टी है उन लोगों को पनिश कर दिया गया। अभी देखिए एक तो आप लोग को सबको पता है मिलिट्री रीजंस में मैंने ऑलरेडी पढ़ाया था कि डिफरेंट डिफरेंट रीजंस था उसमें कि एक तो सोल्जर्स लोग को इल्ट्रीट किया जाता है, उनको सैलरी ठीक से दिया नहीं जाता था, मतलब एक ही ग्रेड का अगर इंडियन सोल्जर है उसको कम सैलरी दिया जाता है यूरोपियन से, एक ही ग्रेड का अगर इंडियन सोल्जर है तो उनको जो कल्चरल मतलब ग्राउंड पे अटैक किया जाता था, जैसे कि कोई अगर मुस्लिम है तो वो दगत दाढ़ी रखते हैं तो उनको मना किया जाता था, जो सिख हैं उन लोग पगड़ी रखते थे उन लोगों को मना किया जाता था, प्लस जो हिंदूज़ है उनको बाहर के देश में भेजा जाता था, ठीक है। तो जैसे कि समंदर पार किया जाता था तो वो हिंदूज़ लोगों के लिए उस समय के क्या था कि नहीं वो जात चला जाएगा अगर समंदर पार जाएगा तो। तो ये सारा रिसेंटमेंट ऑलरेडी तो इन लोगों के अंदर में था, सिपाहीज़ के अंदर अंदर में था। ये एकदम भड़क कब गया कि ये क्या बोल रहा है ब्रिटिशर्स की मुंह से ये जो चर्बी है, जो जो मटेरियल से बना है वो हम लोग का किसी का जो है वो पूज पूजनीय चीज़ है, किसी का है वो घृणित चीज़ है, अघन्य है, तो उसको मुंह से हटाने को लिए बोला जा रहा है। तो उन लोगों का ये स्पार्क हो गया, स्पार्क बोल सकते हैं इमीडिएट कॉज ऑफ जो रिवोल्ट हम लोग बोलते हैं, this is the immediate cause of the revolt कि एनफील्ड राइफल को ब्राउन बेस से, ब्राउन बेस राइफल को एनफील्ड राइफल से रिप्लेस किया गया। और mangal pandey जो 34th ने, Native Infantry के थे उन्होंने रिफ्यूज़ किया अलॉन्ग विथ his colleagues, और उन्होंने क्या किया, single handedly British British officer को, ऑफिसर इंचार्ज जो थे उनको उनको मार देते हैं, ओके, और उनका फांसी हो जाता है। तब जाके क्या होता है कि देखिए और मेरठ में, अवध अवध में ही है, है ना, यूपी में ही है मेरठ, ओके, तो इसलिए वहाँ भी स्टार्ट हो जाता है, फर्स्ट में वहाँ पे स्टार्ट हो जाता है एकदम रिवोल्ट। वहाँ के भी जो, वहाँ के भी जो न, ये लोग थे, जो सिपाहीज लोग थे, वो भी मना कर देते हैं। जैसे कि 85 इंडियन सोल्जर्स थे ब्रिटिश इंडिया आर्मी के थर्ड कैवेलरी के रेजिमेंट के मेरठ के, वो भी रिफ्यूज़ कर देते हैं कि नहीं हम भी ये चीज़ नहीं करेंगे, ओके, रिफ्यूज़ करते हैं। और जैसे रिफ्यूज़ करते हैं वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग जो ब्रिटिशर्स है वो लोग क्या करते हैं, सिपाहीज लोग को पकड़ के लाइफ इम्प्रिजनमेंट दे देते हैं, मतलब लाइफ सेंटेंस दे देते हैं और उनको जेल में डाल देते हैं। दस मई को क्या होता है, टेंथ मई को क्या होता है कि ये जो सिपाहीज लोग थे वो सारा जितना सिपाही जितने को देखिए ये जो थर्ड कैवेलरी वाले जो है उनको तो जेल में डाल दिया जाता है जब उन लोग मना करते हैं, बाकी जो कैवेलरी के बाकी जो रेजिमेंट्स के आदमी लोग रहते हैं सिपाही लोग, वो लोग क्या करते हैं कि ओपन रेबेलियन ओपन रिवोल्ट में आ जाते हैं और उनका जो ऑफिसर है उनको मार देते हैं। प्लस बीस और भी बीस ऑफिसर्स थे ब्रिटिश इंडिया का, उन लोगों को भी उन लोग मार देते हैं। और जो भी वहाँ पे गोला बारूद था और भी जो बंदूकें राइफल्स थी उनको वो लोग हड़प मतलब ले लेते हैं और वो चले जाते हैं, वो लोग मार्च करके दिल्ली के तरफ चलने लगते हैं। वहाँ के जो कमांडर कमांडर थे वो हेल्पलेस हो गए थे, उनको सप्रेस नहीं कर पाए, कंट्रोल नहीं कर पाए, ठीक है। प्लस जो वो लोग बारह टिल ट्वेल्थ में एटीन फिफ्टी सेवन को क्या होता है, दिल्ली के जो लेफ्टिनेंट थे विल्टस भी वो वो भी नहीं कर पाए, वो भी सप्रेस नहीं कर पाए और डायरेक्ट ये म्यूटिनियर्स क्या किए, जाके बहादुर शाह के दरबार पे पहुँच जाते हैं। ओके, तो देखिए फिर से आप लोग देखिए यहाँ पे क्या हम बोले कि एक तो mangal pandey ने वहाँ पे आ, मना कर दिया, प्लस उनका जो ऑफिसर इंचार्ज था उनको मार दिया, तो उनको पकड़ के अरेस्ट कर लिया गया, उनका फांसी हो गया। इसी के नतीजे पे अवध का बाकी जो जितने भी अवध के जो रेजिमेंट्स थे अवध में, जैसे कि मेरठ में, वो लोग सब सेम रिसेंटमेंट सेम चीज़ के लिए रिवोल्ट करते रहे कि नहीं हम लोग भी ये चीज़ को नहीं करेंगे। स्पेशली मेरठ में थर्ड कैवेलरी रेजिमेंट जो था वो उन्होंने क्या किया, 85 इंडियन सोल्जर्स थे वहाँ पे, तो उन्होंने मना किया, तो उनको क्या करते हैं ब्रिटिशर्स की उनको लाइफ सेंटेंस दे देते हैं, मतलब फांसी की सज़ा दे देते हैं और जो है इम्प्रिजन कर देते हैं, उनको जो जेल में डाल देते हैं, लेकिन जेल में डाल देते हैं। लेकिन बाकी जो कैवेलरी का और भी सिपाही लोग थे वो लोग रेबेलियन रिबेल कर देते हैं, रिवोल्ट कर देते हैं और वहाँ के बीस करीब बीस ऑफिसर्स को उनको मार देते हैं और जो भी गोला बारूद था, जो वेपन्स थे वहाँ से हड़प लेते हैं और दिल्ली की तरफ चलते हैं, ठीक है। कमांडर कमांडर जो था मेरठ का वो भी सप्रेस नहीं कर पाते, इवन दिल्ली पहुंच जाते हैं लोग बारह मई को, और दिल्ली का जो लेफ्टिनेंट थे वो भी नहीं सकते इनको जो म्यूटिनी हो रहा था उसको सप्रेस कर कर सकें। ओके, अब सारे जो म्यूटिन म्यूटिनर्स थे, जो सिपाही लोग थे, विद्रोही जो थे, वो जाके मुग़ल बादशाह के यहाँ पे दरबार पे चले जाते हैं और उनको उनको बोलते हैं कि आप ही हमारा राजा हो, मुग़ल बादशाह आप ही हो, आप हमारा लीडर बन जाओ, यहाँ पे रिवोल्ट स्टार्ट होगा, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि ये जो मुग़ल, ये जो बहादुर शाह ज़फ़र हैं, बहादुर शाह टू या बहादुर शाह ज़फ़र जो भी बोलिए, ये जो थे ये ऑलरेडी उस समय पेंशनर थे। किनके पेंशनर थे? ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के पेंशनर थे। इन्होंने बोला कि नहीं हम अपने मतलब जो उनका ऑलरेडी वो एजेड थे, करीब वो एट्टी इयर्स के, एटी इयर्स का उसको उनका एज था, उस समय उन्होंने बोला कि नहीं हमको ये सब झमेला में नहीं पड़ना है, ठीक है। लेकिन उनकी जो बेगम थी, ठीक है, बेगम जीनत महल, जीनत महल, उन, उनको ये जो सिपा-, सिपाही लोग थे ना, उनको इन्होंने, अम, कन्विंस कर लिया बेगम जीनत महल को। तब बेगम जीनत महल ने अपने हस्बैंड जो बहादुर शाह ज़फ़र है उनको कन्विंस किया, तब जाके ये बहादुर शाह ज़फ़र जो है ये राजी होते हैं और नॉमिनल किंग बन जाते हैं। लेकिन पूरा जो, म, काम जो है, जो कमांडर इन चीफ, कमांडर जो संभालते हैं, जो काम संभालते हैं ये टोटल विद्रोह का सेंट्रली, वो आप बोल सकते हैं जो है जनरल बख्त खान, ठीक है, जनरल बख्त खान या फिर बख्तावर खान, ओके, ठीक है, ये संभालते हैं, ओके। और बहादुर शाह ज़फ़र उस समय क्या करते हैं, जितने भी ज़मींदार है, प्लस एलिट क्लास के हैं, प्लस और भी राजा महाराजा है, डिफरेंट डिफरेंट जगह का है, सबको वो उन्होंने लेटर लिखते हैं कि आप लोग सब हमारे साथ दो इस विद्रोह में, ओके। देखिए ये सारे चीज़ जो है ये हम लोग नेक्स्ट टू नेक्स्ट जो भी है लेसन्स में पढ़ेंगे। और रिवोल्ट जो है पूरा नॉर्थ इंडिया और सेंट्रल इंडिया में लिमिटेड था, वो भी है ना कि सारे जगह में ये रिवोल्ट जो है सबको ही पार्टिसिपेट नहीं किए, तो हम लोग बाद बाद में देखेंगे। तो अभी हम लोग देखते हैं नेक्स्ट लेसन में हम लोग देखेंगे इतने सारे जगह में जो है वो रिवोल्ट हुआ। स्पेसिफिकली डिटेल्स में हम लोग कुछ कुछ जगह पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे बिहार के लिए हम एक, अ, सेपरेट वीडियो बनाएंगे, ओके। झांस-, झांसी देखेंगे हम लोग, अ, फिर ज-, हम लोग जो है, अ, कानपुर देखेंगे, ओके। अ, डिफरेंट डिफरेंट जगह है जो स्पेशली हम लोग पढ़ेंगे और कुछ कुछ जगह जो है वो हम लोग टच करते जाएंगे, वहाँ के लीडर्स कौन थे और किस तरह से सप्रेस हुआ और कौन पार्टिसिपेट किए थे, वो सब देखेंगे, ओके। तो होप कि आप लोग को इसमें समझ में आ गया होगा कि ये स्पार्क था, कहाँ से स्टार्ट हुआ था, कि बैरकपुर से 34th रेजिमेंट के mangal pandey थे, उन्होंने स्टार्ट किया था। म-, एनफील्ड राइफल को उन्होंने यूज़ करने से मना किया था, क्या कारण था वो भी मैंने आप लोग को बता दिया। सेकंड जो है बताएं, उनका फांसी हो जाता है, फिर मेरठ में जाके म्यूटिनी होता है, स्टार्ट होता है, ओके। मे-, मेरठ से, मेरठ में अटैक म-, मना करते हैं, फिर जाके अटैक अटैक करते हैं, अ, ब्रिटिश सोल्जर्स पे, ऑफिसर्स पे, और फिर जाके वो लोग पहुंच जाते हैं बहादुर शाह ज़फ़र के पास। देखिए ये जो ज-, म-, है ना, म-, जो रिवोल्ट है ये टेंथ मई को स्टार्ट होता है, लेकिन टेंथ मई को ये स्टार्ट होने का नहीं था, थर्टीएथ मई को स्टार्ट होने का था, ओके। सो एनीवेज बाक-, म-, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स कहाँ कहाँ पे, म, सेंटर्स हुआ, ओके, अब, म, रिवोल्ट का और कैसे कैसे हुआ वो हम लोग टोटल डिटेल्स में देखेंगे। ये जस्ट Immediate cause था, तो यहाँ तक ही रखते हैं। और आप लोग से मेरा रिक्वेस्ट है, आप लोग सब देखते हैं वीडियो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब करके, okay. So thanks for listening, thank you, bye bye and take care.